अभी छटा सूत्र, छटा सूत्र है वो ये कि खाना खा रहे हैं, तो हमेशा बैठ कर खाना, खड़े होकर कभी भी खाने का नियम मनुश्यों के लिए नहीं है, जानवरों के लिए, मनुश्यों के लिए नहीं है, क्यों है जानवरों के लिए और क्यों नहीं है मनुश्यों के लिए जानवर चार पायों पर चलते हैं, उनका जो center of gravity है, गुरुत्टुकेण, शरीर का, वो मनुष्य से भिनने है, क्योंकि मनुष्य दो पायों पर चलता है, तो मनुष्य का जो गुरुतुकेण रहे, और पशुओं का जो गुरुतुकेण रहे, दोनों अलग है, वो चार अब ऊपाएं, तो खड़े होकर खाने के लिए पशुओं को अनुमती है मनश्चु को नहीं है, मनश्रोको बैठ करीई खाना के अरथाग, भुफे सिस्टम, भुफेलो सिस्टम है, भुटेलो माने मश्री, मश्री खाती है ज़ए खड़े हो, ज़्यदा तो आप भूलेंगे हम कहीं शादी में गए हैं अब जवस्ता वहां ऐसी है कि खड़े हो कहीं खाना पड़ता है तो क्या करें तो भी आपको मेरी बिंती है कि आप जहां भी शादी में गए हैं लगन प्रसंग में गए हैं या किसी भी प्रसंग में गए हैं और वहां बुफे सिस्कम का खाना है त तो क्या तकलीफ है वह आपके में मतारेशा हो अभी आप बैठे हैं अभी थोड़ी देर में आप कढले हो जाएब आपको अंतर मैंसूस होता है शुरीर में, बैठे होने में और खड़े होने मेें मैसूस होता है न क्या जादा अच्छा लगता बैठना न बैठते समय शरीर का गुरुप्तु केंदर बदल जाता है फिसिक्स की भाषा में अगर मैं कहूँ बहतिक शास्तर की भाषा में बैठते ही शरीर का गुरुप्तु केंदर बदल जाता है और खड़े होते ही फिर से गुरुत्वी के अंदर बदल जाता है अब इसका कारें क्या होता है जब आप खड़े होके खाना खाते हैं तो प्रत्वी का गुरुत्वा करशन जो बल है वो आपके ऊपर सबसे अधिक होता है जब आप खड़े होता है तो जैसे आपने खाया तो तो प्रत्वी का जो गुरुत्वा खर्शनबद है वो सभी वक्तूओं को अपनी तरफ सीच में का होता है तो आप खाना खाएंगे तो नियम तो यह है कि यह धीरे धीरे ऐसे नीचे उतरना चाहिए लेकिन खड़े होके खाएंगे तो यह पूरा जन्दी से उतर जाए अब जन्दी से उतरा हुआ खाना है इसमें लार की मात्रा जो आहार गली में मिली चाहिए वो कम हो जाती है और गुरुत्वकेंद्र बदल जाने के कारून यह जन्दी से नीचे आता है तो इसके पाचन में फिर संकट पहदा हो जाता है लार की कमी होने के तो खड़े होके जो खाया उसको पाचन होने में बैठ कर खाना खाने से बहुत ज्यादा समय लगता है और समय ज्यादा लगता है शरीर के अंगों को भी तकीफ ज्यादा होती है पाचन करने इसलिए आहरुवेत में बहुत सक्ती से नियम बनाया है कि जो मनुष जाती के लोग है उनको बैठ कर भोजन करना सबसे अच्छा है अब बैठना भी कैसा है आप तो कहेंगे जी मैं तो कुरसी पर बैठ के खाता हूं मौने डाइनिंग पेबल भी तो बैठना नहीं है बैठना यह है जबी आप अभी बैठने है यह बैठना है आपने जो आसन इस समय लगाया हुआ है इसको खासन में बैठना ही बैठना होता है कुरसी पर बैठने कर खाना खाने का नियम नहीं यह कुरसी पर बैठकर खाना खाने का नियम यूरोप में है भारत में यूरोप और भारत में क्या अंतर है यूरोप और भारत में सबसे बड़ा अंतर है कि यूरोप में ठंडी वह होता आप जानते हूं और इतनी ठंडी है कि एक परस में आठ महिने सूरी का प्रकाश नहीं निकलता आठ महिने और ठंडी इतनी होती है कि तापमान माइनस 40 डिवरी संटिगरेट होता है विणात्माच बरफ पर बरफ जमी रहती है तो जहां ठंडी बहुत होती है उन लोगों के शरीर में स्नोवियल फ्ल्यूट कम बनता है स्नोवियल फ्ल्यूट एक ऐसा फ्ल्यूट होता है इस जो जो जोइंस है न आपके सभी इन जोइंस में रहता है हट्डियों के बीच में आपस में तो तक्कर होती है इसको बचाने के लिए घर्षण बचाने के लिए जैसे डाड़ी में मोबिल ऑइल डालते हैं तो शनीर का मोबिल ऑइल है जिसको स्नोवियल फ्यूट करते हैं तो जो ठंड़ वाले देश के लोग हैं उनको ये कम होता है स्नोवियल फ्यूट तो वो जल भी बैठ होट नहीं सकते हैं इसलिए उनको नियम है जो खड़े ओके भी खाएं या कुरसी पर बैटके खाएं क्योंकि ये भुटना उनका मुड़ नहीं सकता स्टेफ होता है बहुत कवाख होता है इसलिए वो मेज कुरसी पो बैठ के खाते हैं टाइनिंग के खाते हैं भारत वासियों के लिए यह नहीं है मेज कुरसी के खाना हमको तो जमीन में बैठकर ही खाना सबसे अच्छा है तो आयूर्वेट ने इसका सूत्र बनाया कि जमीन पर बैठ कर भोजन करें यह बहुत आवश्यक है निरोगी हो देंगे अब आप ओलेंगे जी डाइनिंग टेबल का क्या करें बेच दो खरीद आए तो बिट भी सकता है ना तो आप पहेंगे जी पैसा उतना नहीं मिलेगा थोड़ा कम मिलेगा लेकिन शरीव तो अच्छा रहेगा और मेरी एक सुझाओ है कि डाइनिंग टेबल की लकड़ी निकाल के उससे वो पट्टे बना गए जिस पे ठाली रखके खाना काथे पाटी तो डाइनिंग टेबल की लकड़ी से बहुत अच्छा बनेगा